सभी भावी अध्यापक साथियों का मैं अपनी क्लाश शेटल में एक अपडेट जो है वो भी हम उसके बारे में जानेंगे जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं जानेंगे क्या या हम उसके बारे में डिसकस भी कर सकते हैं आपस में आप अपने बिचार भी साजा कर सकते हैं और अगर आपके बिचार में जो भी चीज सही है उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स भी कर सकते हैं और सरकार या आपने जहां तक आप बात पहुंचाना चाहते हैं कमेंट के मादियम से या शेयर के मादियम से आप अ लेगा मेरे हिसाब से तो ये कम है आज के महंगाई वरे जमाने में अगर बात कर लें तो ये कम है फिर्विक ऑगर उनको लगता है या इस तरह का अगर मैं जो दिखते हैं क्या इसक्षाब विवाफ की प्रीडीर्ट मं fire निया हम लगबगते हैं और मेबे कुछ आमेंडमिन्ट में जो हो सकती है वो हो सकते हैं के इंदर सरकार जो है वो देखे वच्ब गाइब हम की पॉइंट्स के खूपर भी बात करेंगे कि क्या-क्या चीछे हैं कि जिगों से खुश हैं तो Standing कमेंट वाक्स के माध्यम से जुरूर कमेंट करें और यह बिचार अपने साजा करें जैसे कि आप देख पा रहे हैं सरकारी स्कुलों में लगने वारे एंटीटी शिक्ष्कों को दस हजार जो है वो बेतन मिलेगा जो मेरे हिसाब से जो है वो आज के मेंगाई वरे जमाने में बहुत ही कम है और आपकी रहा इसके बारे में क्या है आपका जो बेतन जो है भावियत आपकों का वो क्या होना चाहिए आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर कमेंट करें और श जो बेतन जो है वो के इंदर सरकार की और से आने वाली राश्टी से दिया जाए हैं यहां पर इंपॉर्टन जीज़ है वो देखने वाली है कि जो भी आपको बेतन दिया जाए आला कि बि नोटिपिकेशन जारी नहीं यहhu तो यहां पर हो सरकार की और से आने वाली रासी कि और सकार की और से आने वाली राशीत होगी ओर सरकार क्या फिर्ट करती है क्या होता है तो देखेंगे हम और यह करेगा हमारी आने वाला digamos application पके तोर पर तो यह साफ है कि प्री नर्सरी शिक्षों के बेतन पर हिमाचल सखार अपने खार्पे से फिलहाल जहां यहां पे शब्द है फिलहाल बजट जो है खर्च नहीं करेंगे वहिए महिंगाई का चमाना है तो कहीं न कहीं तो बच्ट होनी ही चाहिए एक है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं कि कितनी जो है आपकी मेहताना जो होना चाहिए कितना सैलरी जो होनी चाहिए और जरूर शेयर करें आगे भी और ऐसी महंगाई किस दोर में दस हजार की रासी एंटिटी सिक्षकों को जो है वो यह बड़ा कुछ कह नहीं सकते हैं अलाकि बड़ती के लिए बनाएगी जो प्रीडाफ्ट की नियम अब फिरोजकारों को जटके पर जटके दे रहे हैं जी हां पहला जटका तो आपको मिनी गया था दो साल एक साल बहुत ही जादा कंफ्यूज थे जो भावी अध्यापक परने वाले हैं तो खेर उनके हक में यह फै के लिए सुब कामने मैं दूंगा और एक चोटी से आप से रिक्वेस्ट है कि आगे भी सतरह की अपडेट के लिए और एच्पी बोर्ड और स्टडी मैंटीरियल और इस तरह से अधायापकों के से जुड़े इन मुद्दों के यह आप जरूर अपनी बास चैनल जो है सबस जो है आप सरकार निकाल रही है सरकार की माने तो माचल में जिन लोगों ने एक साल का एंटीटी कोर्स किया है जी हां ध्यार रखें एक साल का जिन लोगों कोर्स जो है वो किया हुआ हुआ है उनके बारे में कहा गया है उन्हें राहत देने का प्रयास किया जाएगा जी हा और हमें भी ये बताते हूं आपको अच्छा लग रहा है कि वाके में बहुत सारे लोग जो बहुत तेज हो चुकी है तो बहुत दिक्क्यत होती है भाईया इस महेंगाई भरे जमाने में तो इसमें ऐसे लोगों को राहत दी जाएगी जिनों नहीं एन सी टी यानि कि नेशनल कॉंसल टीचर एजुकेशन के पुराने आदेसों से जी हां इनके तहत जो है वो एक साल का जो है वो कोर्स जो है या डिप्लोमा जो है वो किया होगा तो उनको राहत है जी हां एन्टीटी भरती का इंतजार कर रहे हैं मेरे भाई मेरे भाई जो है और यह आप लोगों को समझना भी होगा कि NTT के नए आदेसों के बाद भी किसी ने अगर एक साल का डिपलोमा जो है वो किया होगा उनके अदेस परित होने के बाद यहां पे ध्यान देने वाली बात है कि अगर वो अदेस उनके हुए थे तो उनके बाद अगर फिर भी किसी ने एक साल का अगर वो कॉर्स किया है तो उनके लिए समस्या पैदा हो सकती है तो होप आप लोगों ऐसा ना किया हो तो वो इस भरती के लिए मानिया नहीं होगी ये थोड़ा सा जटका देने वाली बात है तो जटके पे जटका जैसे की बता रहे हैं सुत्रों के हवाले से या आपके तो वहीं नहीं आदेशों से अगर पहले एक साल की एंटिटी कोर्स युवां के लिए भरती में मानिया तो आर एंपी रूल्स के बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपको बता दू तो जो भी जॉब्स हैं जैसे आपके टीजीटी रख लीजिए या और भी एजुकेशन डिपार्टमेंट में जितने भी कैडर हैं जेवीटी रख लीजिए उनके जॉब के लिए जब भी जो है व अमें टीटी के लिए ऐसे कुछ भी डूर्स में बनाए जाएंगे तो यह थोड़ा सा आपके लिए टिसपॉइंट है कि उन रूसके ऑक्वरिंटर appelle नहीं होOOGी तो यहां पर थोड़ा सा जटका लग रहा है कि परहाल आपकी यह सब कुछ के लिए हो जाएगा थोड़ा सा बेट कीजिए आप रने रहीए और हां लाइक एकन पर बटन जुरूर दवाई ताकि आपके लिए मैं कोई और छोटी मोटी अपडेट या एक नॉटिफिकेशन ही लेकि आजाओं तो एंटिटी जो है वो भरती के लिए आर एंपी रूल्स जो है वो आप देख पा रहें नहीं वनेंगे और एंसी टी गाइडलाइन के तहट यहां पर ध्यान दीजिए गाइडलाइन के तहट जीओ है वो सीधी बरतिया होंगी और यह साफ है कि और सॉर्स से ही होने बाले इन भरतिएंगे आपसे जरूर आवेदन मांगे की और सॉर्स के से आप classification निकले गी राइट लिकांस जो प्राब्धान किया गया था उसमें साफ है कि अब भर्ती और सौर्सिस के माध्यम से होगी यह यहां पर बात क्लियर है बाकी देखी नौटिफिकेशन क्या कहती है यहीं इस वर्ती की प्रक्रिया में भाग लेने वाले आवेदक जो है रेगुलर के लिए क्लेम नहीं कर से यहां पर और भी जटका है यहीं इस बढ़ती प्रक्रिया में भाग लेने वाले आवेदक जो है वो रेगुलर होने के लिए क्लेम नहीं कर सकते वह यह वाकिवी में अगर आट्सॉर्स हैं तो आप कैसे रेगुलर होने के लिए क्लेम करते हैं बहुत संघर्स करना पड़त चाहा है इससे पहले भी आप देखते होंगे न्यूज में या कहीं भी किसी भी माद्यम में की बहुत सारी कैटागिरी एजुकेशन डिपार्टमन में जो थी शिक्षा विवाग में चाहिए आप इसी भी की बात कर लें पीडिय की बात कर लें तो कितना टाइम लगा उनको कितना सिंगर्स करना पड़ा उनको पैर पैरा कितनी सारी कैटागिर उनको उनके लिए फ्रेम किए तब जाके वो रेगलर हुए तो बेरहाल फिलहाल आपके लिए यही है तो यह बाकी नोटिफिकेशन आने के बाद जो टोटली क्लेर हो जाएगा तो उसके लिए आप बारों को देखके सुनके जो है वो कुछ हद तक आपके रख में जो चीचे चाहें तो फिलहाल एंटिटी डाइलाइन में की और से बहुत सारी चीचे जो है वह वह वाहर अभी आनीं बाकी है लेखना होगे कि उतने अपी जटके लगने बाकी है खैर सो जो की पॉइंट से है जनकी मैं बात कर रहा तो उनके बारे मैं भी मैं आपको बता दूं तो वह सबसे बड़ी चीच है कि और सॉर्स पर रखे जाएंगे वह आपको पहले भी उता चुका हूं मैं की जो भी है वह और सॉर्सिस पे रखे जाएंगे और एक साल का डिपलोमा जो है कुछ सर्तों के साथ होगा बने ये आपके लिए बहुत बड़िया चीज है ये सही में जो मानने होंगे लेकिन कुछ सर्ते जो है इसमें रहेंगी वो सर्ते क्या है डिटेल में नोटिफिकेशन आने के बाद ह हम बता सकते हैं उन चीजों को देख सकते हैं तो होग आपके लिए एक बहुत अच्छी वो चीज जाए और एंटेटी भरती के नए नियमों से बहुत सारे जो भाविय अध्यापक हैं वो मेरे हिसाब से नाकुस हैं और आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और ये पपने से नहीं था ये सुत्र के हौाले से ही था तो आप इस चीज को भी ध्यान रखें बाकी आने वाले चीज़ें आपके हख में जाएं यही हमारी एक ठाटाबान है कि आपके थियां अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो शियर करें और आगे बने रहने के लिए सबस्क् thank you and have a nice day